सुप्रबार बच्चों, इछले अंश में हुने देखा कि किस तरह से लेखक ने निर्ण किया कि वो साब को बिना मारेगी, डंडे से चित्थियां अपनी ओर सरकाएंगे और चुपचाप महां से निकल जाएंगे। मगर क्या ये आसान था? अब इसकी अगले अंश में हम देखेंगे। डंडे को लेकर जोनी मैंने साब की दाई और पड़ी चित्थियों को चित्थि की ओर उसे बढ़ाया और साब का फन पीछे की ओर हुआ। जैसे ही उसके दाई और पड़ी चित्थियों को सरकाएंगे उन्होंने कोशिश की वैसे ही वो हुं गया। देरे देरे डंडा चित्थि की ओर बड़ा जोनी वो चित्थि के पास पहुचा फुमकार के साथ एक बिजली सी तड़पी और डंडे पर दिली। रिदय में कम हुआ और हाथोंने आज्यानम माली डंडा चोट पड़ा और वो जैसे ही सापने डंडे पर फुमकार माली वैसे ही डर के माले लेखब के हाथ से डंडा चोट गया। मैं तो न मालूम कितना उपर उचल गया। और डर के मारे वो उपर उचले। क्योंकि आज तक उन्होंने केवल मैदानों में साथ को मारा था। मगर आज एक बंद दुए कि अंदर साथ को साथ की पासी चिपनों को सरकाना कितना मुश्किल लग रहा था। जार भूच कर नहीं योगी पिदप करो उपर उचल पड़े। और उन्होंने देखा कि तेन चार स्थामों पर इंसा लगा हुआ है। महाँ पर साथ का विश्च लगा हुआ था। साथ ने मानों अपनी शक्ति का सर्टिफिकेट दे दिया था। पर मैं तो उसकी योगेता का पहले भी कायब था। कायब अर्था उसकी शक्तिको मानने वाला। साथ की जो शक्ति और योग्यता है इसको तो लेकर पहले से ही मानते आए थी। उस सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं, साप ने लगाता फूर फूर मारकर वहां पर दी चार चोपे की, बहर दंटा पहली बार इस भाती अपमानिक हुआ था, आज तक केवल उन्होंने उस दंटे से साप को मारा था, साप ने कभी भी दंटे पर वार भी दिया था, मगर पहली बार आज साप ने उस पर वार दिया, और यह शायर मह साप का उपहास कर रहा था, कि देखो तुमने मुझे पर कुंकार मारी, मगर मुझे कोई असर ना हुआ, उदर फू-फू और मेरे उचलने से वही धमागे से खड़े होने से छोटे बाय ने समझा, कि उनका कार्य हो गया, उनका बद्रुत वगानाता फू-फू और धमावे से तूट गया, अर्खार छोटे बाय ने सोचा कि अब उनके जो बड़ा भाई है, वो जिन्दा नहीं बचा गया, और उसने खयाल हिया कि साप के काटने से मई दे गया, और मेरे कष्ट और देख के खयाल से उसक चीख निकल गई, उसकी जोर से चीख निकल गई और वो बिचारा जोर जोर से रोने लगा, चोटे भाई की आशंका बेजा ना थी, बेजा था बेवजव, पर उस फू और धमावे से निया साहां चो धाव कुछ और बढ़ गया, दुबारा फिर उसी प्रकात उन्हों ने पापे को उठानी की चेश्टा की, अपकी बार साब ने बार भी किया, और डंडे से चिपट भी गया, दोबारा जब उन्होंने फिर कोशिश की फिर प्रयास किया, तो साब अपकी बार केवद उसमें बार भी किया, बल्द की डंडे से वो चिपट भी गया, डंडा हास से चुटा तो नहीं, पर जीजग सहम अत्वा आतन से मेरी ओर हीज गया, और गुंजल मारता हुआ डंडा हाद से चुटा नहीं मगर वो गुंजल तकाट मारता हुआ, साप का पिछला भाग, जैसे ही साप ने उस डंडे को लपेटा फुट को उसका जो पिछिना हिस्सा था साप की पूच की और का हिस्सा वो लेकप को चुण गया और उफ, इतना ठंडा था, डंडे को मैंने एक और पटग दिया और यदि कहीं उसका दूसरा वार तखले होता तो उचल कर मैं साप पर दिलता और न बचता लेकिन जब जीवर होता है तब हजारो धंड बचने के निकल आते हैं वह दैवी क्रिपाथी अगर वो उच का हिस्सा ना होते उसका मूँ का हिस्सा होता था तो उनके हाथ पर वो निश्चित ही धंड मार गीता डंडे की और मेरी ओर खीचे आने से और साब के आसन बदर गए अब साब दूसरी ओर हो गया मैंने तुरंट लिपाफे और पोस्कार्ट चुन लिये चित्तियों को धुटी के छोड में बांदिया और भाई ने उन्हों इपर खीच लिया तो आखिरकार उनकी जो उनका जो निर्डेटा उनकी जो मेहनती वो सब रंग लाइं और उन्होंने तीनों चित्तिया समेट कर गदियों बांदि और भाई ने उस दोटी को फीच लिया धन्यवाद